तमन्ना, में चुनाव के पहले ये बात जब होती थी, इन्वेस्टर लोग पूछ रहे थे, तो मैं ये कह रहा था कि मान लीजिए इस चुनाव का नतीजा BJP के लिए नेगेटिव है तो भी 2024 को लेकर के कंफ्यूजन मत रखिएगा, क्योंकि इन्हीं ओपिनियन पोल्स में यह बात सामने आई कि असेंबली में जो कह रहा था वोटर कि मैं Congress को वोट करूंगा, वो कह रहा था कि असेंबली के बाद लोकसभा के वोट में मैं मोदी के लिए वोट करूंगा। Modi factor despite state level anti incumbency dominant था राजस्थान, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, जहां के ओपिनियन पोल को हमने बहुत करीब से देखा था, चुनाव के पहले की बात कर रहा हूं। तो आगे चलते हुए इसमें बहुत ज्यादा अब क्लैरिटी की जरूरत नहीं बची है किसी को कि BJP बहुत ही डोमिनेंट पोजीशन में है, नंबर एक। नंबर दो, ये जानना जरूरी है जो हमारी ऑडियंस है उनके लिए कि ऐसा क्यों है। उन्होंने क्या किया है कि ये जात और धर्म की पॉलिटिक्स में धर्म का उनका प्रोजेक्ट पूरा हो गया। आप इस चुनाव में देखिए पोलराइजेशन ज्यादा नहीं हुआ। दो, जो हम बात करते थे हारमोनी का बड़ा संबंध है इन्वेस्टमेंट का माहौल देखने के लिए, उनको भी ये तसल्ली रहेगी इस बात की कि उतना खराब माहौल तो है नहीं पोलराइजेशन को लेकर के जो रिलीजन के आधार पर होता है, नंबर एक। नंबर दो, बेनिफिशियरी स्कीम को Congress ने और दूसरी अपोजिशन पार्टियों ने कॉपी करने की कोशिश की, लेकिन ओरिजिनल वाला ज्यादा चल रहा है। तो सारे जो ओबीसी, एससी, एसटी एक जो लेयर है उसकी पैकेजिंग BJP ने यूं कर ली है कि वो लाभार्थी में आ जाएं, तो सेक्युलराइजेशन ऑफ कास्ट हो गया वाया लाभार्थी, महिलाओं पर स्पेशल फोकस है। इस वजह से आपको जो आने वाले चुनाव लोकसभा के हैं उसमें देखना है कि क्या नया फिल्टर बना है चुनाव को देखने का और नैरेटिव बनाने का और वोटर से वोट लेने का। उसके सामने Congress पार्टी, India अलायंस क्या नैरेटिव लेकर के आ रही है, उनके पास कोई रेसिपी है या मोदी की निंदा है। मोदी की निंदा करके आप चुनाव नहीं जीत सकते। नई स्टोरी लेकर के आइएगा तो हम सुन लेंगे, क्योंकि नई स्टोरी में मोदी अभी भी हर महीने आपके सामने सरप्राइज लेकर के आते हैं, नई कहानी लेकर के आते हैं वो।